नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे RRB NTPC 2020 एग्जाम के लिए। तो RRB NTPC 2020 के लिए जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं आज हम उनको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हमने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सभी रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो कि पहले एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारी वीडियो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, dash is the largest Hindu temple in Bangladesh. तो बांग्लादेश जो कंट्री है उसमें सबसे बड़ा हिंदू टेम्पल कौन सा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ढकेश्वरी टेम्पल। ढकेश्वरी टेम्पल जो है ये बांग्लादेश का सबसे बड़ा हिंदू टेम्पल है। तो हमारी जो नेबरिंग कंट्रीज रहती हैं, बांग्लादेश हो गई, नेपाल हो गई, चाइना हो गई, पाकिस्तान हो गया, श्रीलंका हो गया, ये जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज हैं इनमें कौन कौन सी फेमस साइट्स हैं, टेम्पल्स हैं, रिवर्स हैं, ये इंपॉर्टेंट रहती हैं, ये एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो आपको याद रखना है कि बांग्लादेश का सबसे बड़ा टेम्पल रहेगा Dhakeshwari temple. Vansda national park is located in which state? तो वंसदा नेशनल पार्क जो है ये इंडिया की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गुजरात। तो गुजरात जो स्टेट है वहां पे लोकेटेड है Vansda national park. Who among the following ruler was defeated by Muhammad Ghori in a battle of Chandawar? तो बैटल ऑफ चंदावर जो लड़ी गई थी वो मोहम्मद गौरी ने किसके साथ लड़ी थी, किसको हराया था मोहम्मद गौरी ने? तो हमारा आंसर हो जाएगा जयचंद। जयचंद जो है उनको हरा दिया गया था मोहम्मद गौरी के द्वारा बैटल ऑफ चंदावर में। तो आपको याद रखना है कि बैटल ऑफ चंदावर जो है ये लड़ी गई थी जयचंद और मोहम्मद गौरी के बीच में। The national disaster management authority, जिसको कि हम एनडीएमए के नाम से भी जानते हैं, is located in which state? तो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, कौन सी सिटी में? तो हमारा आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली। तो न्यू दिल्ली जो कि कैपिटल है इंडिया की, वहां पे लोकेटेड है national disaster management authority. In January 2020 who won the presidential election in Taiwan? तो ताइवान जो कंट्री है उसके प्रेसिडेंट जो है जनवरी 2020 में वो कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा टिसई इंग वेन. टिसई इंग वेन जो है ये चुने गए हैं नए प्रेसिडेंट जनवरी 2020 में ताइवान कंट्री के। In which of the following amendment the government construct national register of citizen, जिसको कि हम एनआरसी के नाम से भी जानते हैं। काफी फेमस क्वेश्चन रहेगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए, काफी चर्चा में रहा है पीछे एनआरसी। तो एनआरसी जो होता है नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स, तो ये जो होता है ये कौन से अमेंडमेंट के थ्रू गवर्नमेंट ने कंस्ट्रक्ट करा था? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2003। तो अमेंडमेंट एक्ट जो पास करा गया था 2003 में, उसके द्वारा ऐड करा गया था, कंस्ट्रक्ट करा गया था नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप को, जिसको कि एनआरसी के नाम से जाना जाता है।
What is the full form of SIM? तो हम मोबाइल फोन्स में जो सिम यूज करते हैं उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा subscriber identity module. Subscriber identity module जो होती है ये फुल फॉर्म होती है सिम की, जो कि मोबाइल्स में यूज करा जाता है। In which of the following year the second battle of Tarain was fought? तो सेकंड बैटल ऑफ तराइन जो लड़ी गई थी ये कौन से साल में लड़ी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1192 एडी। 1192 एडी में लड़ी गई थी बैटल ऑफ तराइन। अब ये जो बैटल्स रहती हैं इंपॉर्टेंट रहती हैं आपके हर एक एग्जाम के लिए, हमने सेपरेट वीडियो बना दी है बैटल्स के ऊपर, जो कि आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, तो आप उसको देख सकते हैं, उससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी आपके एग्जाम में। The preamble of Indian constitution has been adopted on. तो प्रियम्बल जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का वो हमने कौन सी डेट को अडॉप्ट करा था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 26 नवंबर 1949। तो 26 नवंबर 1949 में अडॉप्ट करा गया था, ऐड करा गया था प्रियम्बल को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। तो ये याद रखना है आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है आपके एग्जाम के लिए। जो प्रियम्बल्स हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, इसमें जो फीचर्स ऐड करे गए हैं सोर्सेज ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से, हमने उस पर, उसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो बना दी है अपने चैनल पे, उसको भी आप देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगी। Tarapur atomic power station is located in Tarapur in dash. तो तारापुर एटॉमिक पावर स्टेशन जो है ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र जो स्टेट है वहां पे लोकेटेड है Tarapur atomic power station. Which of the following is also known as stranger gas? तो इनमें से कौन सी गैस है जिसको कि स्ट्रेंजर गैस के नाम से भी जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जिनॉन। जिनॉन जो होती है इसको स्ट्रेंजर गैस के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपको याद रखना है, जिनॉन जो होती है एक नोबल गैस होती है जिसको कि स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं। Which of the following is the SI unit of viscosity? Viscosity जो होती है उसकी एसआई यूनिट क्या होती है? एसआई यूनिट जो होती है इंपॉर्टेंट रहती है, हर एग्जाम में आपको एसआई यूनिट के ऊपर जरूर क्वेश्चन मिलेंगे। तो विस्कोसिटी की एसआई यूनिट क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा डेकापॉइस। डेकापॉइस जो होती है ये एसआई यूनिट होती है विस्कोसिटी की, इंपॉर्टेंट रहती है, एग्जाम में पूछी जाती है। Third Buddhist council was held where and under whose patronage? तो थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुई थी वो कहाँ पे हुई थी और किसके अंडर हुई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा in Pataliputra under king Ashoka. तो पाटलिपुत्र में हुई थी third Buddhist council king Ashoka के अंडर। तो ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट रहता है। जितनी भी बुद्धिस्ट काउंसिल रहेंगी चारों इंपॉर्टेंट रहती हैं, चारों के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे हुई थी, किसके अंडर हुई थी, कौन से साल में हुई थी। तो ये सब अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं। Candolim beach is located in dash. तो कंडोलिम बीच जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गोवा। तो गोवा जो तो गोवा जो स्टेट है इंडिया की वहां पे लोकेटेड है Candolim beach.
Dash discovered the world first antibiotic penicillin. तो पेनिसिलिन जो कि दुनिया की पहली एंटीबायोटिक थी वो किसके द्वारा बनाई गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है इनके द्वारा बनाई गई थी, डिस्कवर करी गई थी पेनिसिलिन। तो ये तो ज़्यादातर सबको पता ही होता है कि पेनिसिलिन जो है ये अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा डिस्कवर करी गई थी। लेकिन आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि who discovered the first world's antibiotic, तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा कि दुनिया की पहली एंटीबायोटिक किसके द्वारा बनाई गई थी। अगर आपको ऑप्शंस में हो सकता है कि पेनिसिलिन ना मिले तो फिर भी आपका आंसर हो जाएगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। तो आपको याद रखना है कि पेनिसिलिन कि पेनिसिलिन जो थी ये दुनिया की पहली एंटीबायोटिक थी। तो ये आपको याद रखेंगे अगर आप, तो आपको याद रहेगा कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है ये डिस्कवरर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Indira Sagar dam is located in which of the following states of India. तो इंदिरा सागर डैम जो है ये इंडिया की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश जो स्टेट है इंडिया की वहां पे लोकेटेड है Indira Sagar dam. Which of the following acid is present in apples. तो एप्पल्स जो होते हैं, सेब जो होता है उसमें कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मैलिक एसिड। तो मैलिक एसिड जो होता है ये प्रेजेंट होता है एप्पल्स में। एप्पल्स जो होते हैं उसमें मैलिक एसिड होता है। काफ़ी सारे फ्रूट्स होते हैं जिसमें मैलिक एसिड जो होता है वो पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Wangala festival is the harvest festival of which of the following state. तो वेंगला फेस्टिवल जो होता है जो कि एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है, ये कौन सी स्टेट का एक फेस्टिवल है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मेघालय। तो मेघालय जो स्टेट है वहाँ का फेस्टिवल है जो कि रहेगा वंगला फेस्टिवल, जो कि एक हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है। मेघालय की जो ट्राइब्स हैं उनके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है इस फेस्टिवल को। Name the author who won the Sahitya Akademi Award 2019 for his book An Era of Darkness the British Empire in India. तो इसका आंसर आपको पता ही होगा कि एन ईरा ऑफ डार्कनेस जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई थी, हमने काफ़ी बार अपने चैनल पे डिस्कस कर चुके हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा शशि थरूर। तो शशि थरूर जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है जो रहेगी an era of darkness the British Empire in India, जिसके लिए इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया था। तो आपसे क्वेश्चन दो पूछे जा सकते हैं यहाँ पे कि साहित्य अकेडमी अवार्ड 2019 से किसको सम्मानित किया गया था, तो आपका आंसर हो जाएगा शशि थरूर, या फिर एन ईरा ऑफ डार्कनेस जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है, तो अभी आपका आंसर हो जाएगा Shashi Tharoor. Where is the headquarter of World Food Programme W F P located. तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है, तो हमारा आंसर हो जाएगा रोम। तो रोम जो जगह है यहाँ पे लोकेटेड है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का हेडक्वार्टर। इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के लिए। यूएन जो है उसके द्वारा जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम चलाया जाता है उसका हेडक्वार्टर रहेगा रोम में।
Ajatashatru a ruler of Haryanka dynasty was the son of. तो अजात शत्रु जो थे वो हरियांक डायनेस्टी के रूलर थे, तो वो किसके सन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा बिंबिसार। तो बिंबिसार जो थे उनके सन थे, उनके बेटे थे अजात शत्रु। हरियांक डायनेस्टी जो थी इसके जो फाउंडर थे वो रहेंगे बिंबिसार। बिंबिसार के द्वारा फाउंड करी गई थी Haryanka dynasty. In which of the following states is the Brahmagiri wildlife sanctuary located? तो ब्रह्मगिरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। तो कर्नाटका जो स्टेट है वहां पे लोकेटेड है ब्रह्मगिरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। काफी बार चैनल पे डिस्कस कर चुके हैं, इंपॉर्टेंट सेंचुरी रहती है। Which of the following is the major component of vinegar? तो तो विनेगर जो होता है उसमें इनमें से कौन सा एसिड है जो कि ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एसिटिक एसिड। तो एसिटिक एसिड जो होता है ये एक मेजर कंपोनेंट होता है जो कि सबसे ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है विनेगर में। सिरका जो होता है उसमें पाया जाता है acetic acid. In January 2020 home minister Amit Shah released a book Karam Yodha Granth. This book is based on the life of. तो ये क्वेश्चन भी हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं कि होम मिनिस्टर अमित शाह जो है इनके द्वारा एक बुक रिलीज करी गई है जनवरी 2020 में, जिसका नाम रहेगा करम योद्धा ग्रंथ। तो ये बुक जो है ये किसकी लाइफ के ऊपर बेस्ड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं इनकी लाइफ के ऊपर बेस्ड है जो कि बुक रहेगी करम योद्धा ग्रंथ। और ये जो बुक है ये किसके द्वारा रिलीज करी गई है? तो आपका आंसर हो जाएगा Amit Shah. Who among the following was the last ruler of Nanda dynasty? तो नंदा डायनेस्टी जो है उसके लास्ट रूलर कौन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा धनानंद। तो धनानंद जो थे ये लास्ट रूलर थे नंदा डायनेस्टी के। तो चंद्रगुप्त जो है उनके द्वारा हराया गया था धनानंद को। तो आपको याद रखना है कि नंदा डायनेस्टी के जो लास्ट रूलर थे धनानंद, उसको उनको किसके द्वारा मारा गया था? तो आपका आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। When we cut an onion then which of the following acid is release? तो जब हम प्याज को काटते हैं तो उसमें से एक एसिड निकलता है जो जिसकी वजह से हमको आंसू आने लगता है। वो जो एसिड होता है वो कौन सा एसिड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सल्फेनिक एसिड। सल्फेनिक एसिड जो होता है ये प्रेजेंट होता है ऑनियन में, जो कि जब हम ऑनियन को कट करते हैं तो उसमें से सल्फेनिक एसिड जो होता है ये रिलीज होता है, जो जिसकी वजह से हमको आंसू आते हैं। In which of the following states is the Madhavpur Mela celebrated? तो माधवपुर मेला जो होता है ये कौन सी स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गुजरात। तो गुजरात स्टेट जो है वहां पे लगता है माधवपुर मेला। जो मेला होते हैं ये भी इंपॉर्टेंट रहते हैं, इनके ऊपर अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको याद रखना है कि माधवपुर मेला जो होता है ये लगता है गुजरात स्टेट में।
Who among the following was honoured with the fiftieth Dada Saheb Phalke award? तो इसका आंसर आपको पता ही होगा कि पचासवां दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो है इससे किसको सम्मानित किया गया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा अमिताभ बच्चन। तो अमिताभ बच्चन जो है इनको सम्मानित किया गया है पचासवें दादा साहेब फाल्के अवार्ड से। The first anniversary of dash is celebrated as International Nurses Day 12 May every year. तो हर साल 12 मई को इंटरनेशनल नर्सेज डे जो होता है ये सेलिब्रेट करा जाता है। तो इंटरनेशनल नर्सेज डे जो होता है 12 मई को, ये किसकी बर्थ एनिवर्सरी होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्लोरेंस नाइटिंगेल। फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो है इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है 12 मई को, जिस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, जिस लिए सेलिब्रेट किया जाता है इंटरनेशनल नर्सेज डे को। Which of the following is not a member of SAARC association? तो सार्क ऑर्गेनाइजेशन जो है जिसकी फुल फॉर्म रहेगी South Asian Association for Regional Cooperation. तो ये जो फुल फॉर्म, तो ये फुल फॉर्म रहेगी सार्क की, ये भी इंपॉर्टेंट रहती है। तो इनमें से कौन सी कंट्री है जो कि सार्क की मेंबर नहीं है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चाइना। तो चाइना जो कंट्री है ये मेंबर नहीं है सार्क ऑर्गेनाइजेशन की। सार्क की टोटल आठ मेंबर कंट्रीज हैं जिसमें इंडिया भी शामिल है। तो ये आपको याद रखना है कि सार्क जो है उसकी मेंबर नहीं है चाइना। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।